हेलो फ्रेंड्स, आज हम Reasoning की alphabetical series पढ़ने वाले हैं जो कि competitive exams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Alphabetical series की फर्स्ट टाइप जिसमें ब्लैंक स्पेसेस होते हैं, यानी कि ये series आपके सामने गिवन है एम के आई जी ई और दो स्पेस गिवन है। हमें इन स्पेस को फिल करना होगा और इसी टाइप के आज बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे ताकि ये टाइप अच्छे से क्लियर हो जाए। अक्सर competitive exams में ये क्वेश्चंस आते हैं और भी टाइप है alphabetical series की जिनको हम अपने नेक्स्ट लेक्चर्स में कवर करेंगे, लेकिन आज फर्स्ट टाइप ब्लैंक स्पेस की पढ़ेंगे और अच्छे से इस कंसेप्ट को क्लियर भी करेंगे। देखिए यहाँ पर एम के आई जी ई और ये दो स्पेसेस को अगर फिल करना हो तो हमें सोचना क्या होगा, किस क्या अप्रोच होनी चाहिए हमारी। तो सबसे पहले हमें इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स की तरफ ध्यान देना है और उनकी सीक्वेंस की तरफ ध्यान देना है। अब आप देखिए, अगर आप ए बी सी को सीक्वेंस में ध्यान से बोलेंगे तो मैं यहाँ से देखूँ ई से लेकर जी तक, बीच में क्या आता है, एक एफ आता है, राइट। जी से लेकर आई तक एच जे एल, राइट। तो बिल्कुल एक सिमेट्री बन रही है, एक एक का गैप है बीच में, या मैं ये कहूँ कि ई के बाद एफ, एफ के बाद जी, यानी कि ई के बाद सेकंड पोजीशन आ रही है। तो अगर इस तरफ इंक्रीजिंग ऑर्डर में टू है, यानी दो दो नंबर ऐड करके आगे पहुंच रहे हैं, ई में दो डिजिट ऐड करेंगे, ई का पहला डिजिट होगा F, second digit G, first digit आगे एच और सेकंड डिजिट आई, तो टू टू का गैप है यहाँ पर। तो फिर यहाँ पीछे क्या वैल्यूज़ होनी चाहिए, ध्यान से देखिए, यहाँ पर होना चाहिए सी और यहाँ पे क्या होना चाहिए ए। तो I hope ये बिल्कुल आसान से हम आसान क्वेश्चन से हमने शुरुआत करी थी कि टू का गैप हो, क्योंकि यहाँ से सी से लेकर ई तक का भी टू का गैप है, सी के बाद डी पहला डिजिट, डी के बाद सेकंड डिजिट क्या होगा ई, और वैसे ही ए के बाद बी और बी के बाद सी। तो हमें इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स की सीक्वेंस के हिसाब से इन ब्लैंक स्पेसेस को फिल करना होता है और जो गिवन पैटर्न है या जो गिवन series है उसके पैटर्न को अंडरस्टैंड करना होता है, स्टडी करना पड़ता है। चलिए मैं सेकंड क्वेश्चन बोर्ड पे लिख रहा हूँ, ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को। O G I A C U W O Q I, और इसके बाद मान लीजिए हमारे पास क्या है, स्पेस है। तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे ज़रा सोच के देखिए। इसमें हमें अभी ऊपर वाले में दो दो का गैप था, राइट, कि टू टू के डिफरेंसेस पे नेक्स्ट वैल्यू आती थी। तो यहाँ पर हमें क्या देखना है, ओ और आई के बीच में गैप, आई और सी के बीच में, सी और डब्ल्यू, डब्ल्यू और क्यू। तो इसमें कितना कितना गैप है और ये गैप सेम ही होगा तभी हम नेक्स्ट स्टेप लिख पाएंगे। और ऊपर से हमें किसका गैप चेक करना है, जी का ए के साथ, ए का यू के साथ, यू का गैप चेक करेंगे ओ के साथ, और ओ का किसके साथ चेक करेंगे, आई का। यानी कि सभी फर्स्ट वैल्यूज़ का आपस में चेक करने वाले हैं और सेकंड वैल्यूज़ का आपस में चेक करने वाले हैं। अगर आप इनको ध्यान से देखेंगे तो इनमें गैप है सिक्स का। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कितने का गैप है, सिक्स का ही फर्स्ट में गैप है और सिक्स का ही सेकंड वैल्यूज़ में आपस में गैप है। अगर आप चेक करना चाहें तो चेक कर सकते हैं। मैं यहाँ से अगर शुरू करूँ आई से लेकर ओ तक जाने के लिए तो बीच में कितनी वैल्यूज़ आती हैं, आई के बाद क्या आएगा, जे के एल एम एन, पाँच नंबर हो गए, छवें नंबर पे ओ आता है, राइट। तो इसलिए छवें नंबर पे आई के बाद सिक्स ऐड करने पे क्या आएगा, ओ आएगा, और ओ के बाद सिक्स ऐड करने पे यू। अब देखिए यू में सिक्स ऐड करने पे ए कैसे आ रहा है, ध्यान से देखिए यू के बाद क्या आता है, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ U V W X Y Z. अब कितने हो गए, वन टू थ्री फोर फाइव, छवें नंबर पे मेरा क्या आ रहा है, ए। यानी कि एक बार अगर आपकी सीक्वेंस या जेड तक आप ख़त्म कर देते हैं तो फिर से कहाँ से शुरुआत करनी है, ए से शुरुआत करनी है। तो इसलिए यहाँ पर क्या बन रहा है, ए बन रहा है। और ऐसे ही अगर ए के बाद शुरू करें B C D E F, और एफ के बाद क्या आता है, जी आता है, तो यहाँ पर जी बन रहा है। तो सेकंड वाली क्लियर हो गई होगी। सेम वे में फर्स्ट वाली में भी कितने कितने का गैप है, सिक्स सिक्स का गैप है। तो अगर इन्हीं सिक्स के गैप्स को मैं स्टडी करूं तो यहाँ पे ब्लैंक में हमारे पास क्या आंसर आना चाहिए, हम बड़ी आसानी से बता सकते हैं इसका आंसर क्या आना चाहिए, के सी। कैसे आएगा, आप सी से लेकर आई तक चेक करिए। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ सी से लेकर आई तक, सी के बाद D E F G H, कितने नंबर हो गए ये, पाँच तो हो चुके हैं, और सिक्स्थ नंबर क्या होगा, आई होगा, यानी कि छवें नंबर पे आई आता है। ऐसे ही आप के और क्यू के बीच में भी डिफरेंस चेक करेंगे तो कितना आएगा, सिक्स का ही आएगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस अक्सर exam में आते हैं, थोड़ा सा एक बार मुश्किल लगते हैं, लेकिन जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही आसान लगेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए question, Y U Q, then a space is there, then I and E. तो यहाँ पे हमें देखना है कि ब्लैंक जो बीच में है वहाँ पे कौन सा इंग्लिश alphabet आएगा। तो हमें करना क्या होगा, बीच में हमें चेक करना होगा कि डिफरेंस कितना है या कितने नंबर वाली पोजीशन वाली वैल्यू आ रही है। तो मैं सबसे पहले ई और आई के बीच में चेक करता हूँ। ई के बाद क्या होता है, F G H and I. तो बीच में तीन नंबर आ रहे हैं और फोर्थ नंबर पे मेरा क्या आ रहा है, आई आ रहा है। यानी कि ई से लेकर आई तक जाना है तो फोर्थ नंबर वाली वैल्यू आई आएगी यहाँ पर। और यहाँ से मैं अगर क्यू से यू तक चेक करूँ, आर एस टी यू, यहाँ भी सेम वैल्यू है, यानी कि क्यू से यू तक जाने के लिए फोर्थ नंबर यानी कि चौथी डिजिट आएगा, यानी कि फोर ऐड करने पे मेरे पास क्या बनेगा, यू बनेगा। बीच में दोनों के बीच में कितनी वैल्यूज आ रही हैं, तीन। तो सेम ही यहाँ पर भी, तो यानी सबके बीच में कितने कितने का गैप आ रहा है, फोर का गैप आ रहा है। तो आई से लेकर क्यू तक जाने के लिए बीच में मेरे पास जो स्पेस है, यहाँ पे भी आई से लेकर इस स्पेस तक कितना गैप होना चाहिए, यानी कि तीन बीच में वैल्यूज आनी चाहिए और फोर्थ नंबर वाली वैल्यू हमारा आंसर होनी चाहिए। और यहाँ पर फोर्थ नंबर वाली वैल्यू फिर से क्या बनेगी, एम बनेगी। कैसे बनेगी हम करके देख सकते हैं। आई के बाद जे, के, एल और फिर एम, तो बीच में तीन वैल्यू छोड़ी, फोर्थ नंबर वाली वैल्यू यानी कि एम हमारा क्या होगी, आंसर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ देखिए इस क्वेश्चन में C E G D G J E I M fourth number पे ब्लैंक है, हमें इसका आंसर निकालना है। सबसे पहले क्या करेंगे, ये फर्स्ट नंबर पे फर्स्ट नंबर चेक करते हैं। हमारे पास क्या है, सी है, अगले में क्या आ रहा है, डी आ रहा है, यहाँ पे क्या आ रहा है, ई आ रहा है। तो पहले नंबर वाला लिखना हमारे लिए बहुत आसान है क्योंकि लगातार सीक्वेंस में चल रहा है सी डी ई, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, एफ होना चाहिए, राइट। दूसरे नंबर पे चेक करते हैं, हमारे पास पहले क्या है, ई है, ई के बाद क्या है, जी है, जी के बाद क्या है, आई है। तो ई और जी के बीच में क्या होता है, F, E F G H के बाद आई। तो ऑब्वियसली I के बाद नेक्स्ट क्या होना चाहिए, यहाँ पर आई के बाद जे आएगा और ऊपर फिर क्या बन जाएगा, के, यानी कि मेरे पास यहाँ पे क्या होना चाहिए, के होना चाहिए, राइट। अब तीसरे नंबर पे चेक करते हैं, पहले है मेरे पास जी, फिर क्या है जे और फिर क्या है एम। अब इनके बाद इनके बीच में गैप निकाल सकते हैं, कैसे निकलेगा। अब तीसरे नंबर पे देखते हैं, हमारे पास क्या है, G then J then M. अब इस जी और जे के रास्ते में क्या आता है, H I then J M, J और एम के रास्ते में के एल, यानी दो दो वैल्यूज बीच में आ रही हैं और तीसरे नंबर वाली हमारा आंसर बन रही हैं, G H I J K L M N O then P, यानी कि हमारे पास यहाँ पे तीसरा नंबर क्या होना चाहिए, पी होना चाहिए। तो बहुत ही आसान है, इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए इस क्वेश्चन को हमारे पास सबसे पहले, अब जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था उसी तरह से यहाँ पे करेंगे। फर्स्ट वाली वैल्यूज़ को चेक करते हैं सबसे पहले। फर्स्ट वैल्यू मेरे पास है डी, जी और ये तीसरे वाली टर्म में फर्स्ट वैल्यू क्या बनती है, जे। अब इनके बीच में देखें क्या क्या आता है, D E F and then G, G से जे तक D E F G H I J, तो आगे क्या होना चाहिए, जे के एल एम, यानी कि हमारे पास क्या होना चाहिए यहाँ पर, एम होना चाहिए। तो फर्स्ट वाली का आंसर क्लियर है। इसको दो तरीके से लिखते हैं, या तो इस तरीके से कि डी और जी के बीच में दो वैल्यूज आती हैं, या तो ऐसे याद रखें, या फिर क्या बोलते हैं कि डी के बाद तीसरे नंबर वाली वैल्यू यहाँ पे आ रही है। डी के बाद तीसरे नंबर वाली वैल्यू जी, जी के बाद तीसरे नंबर पे जे आता है, जे के बाद तीसरे नंबर पे एम आता है। तो चलिए अब सेकंड वाली वैल्यू क्या है हमारे पास, सी है, एफ है और आई है। तो इनके बीच में क्या क्या आता है, सी डी ई। तो सेम सिचुएशन है, देखिए तीन तीसरे तीसरे नंबर वाली वैल्यूज ही आ रही हैं, C D E F G H I और फिर इसके बाद क्या होगा, जे के एंड एल, यानी कि यहाँ पर क्या होना चाहिए, एल होना चाहिए। अब इसी तरह से ही तीसरे नंबर वाली चेक करेंगे तो बिल्कुल सेम ही बनेगा, क्योंकि हमारे पास ई है, एच है और के है। तो यहाँ पर भी तीसरे तीसरे नंबर वाली वैल्यूज़ ही बनेंगी और फाइनली हमारा आंसर क्या बनेगा, एम, एल और एन। आई होप समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए इस क्वेश्चन में देखिए अब N P S W and then blank is there. तो अब यहाँ पे हमें देखना होगा कि कितने कितने का गैप है, करना तो उसी तरीके से है, लेकिन फिर भी इसको ध्यान से देखिए। मेरे पास अब एन से पी तक जाने के लिए रास्ते में क्या क्या आएगा, एक तो ओ आएगा, ओ के बाद पी आएगा, राइट। तो यहाँ पर मेरे पास बीच में एक वैल्यू आ रही है, कितनी वैल्यू आ रही है, एक वैल्यू आ रही है और सेकंड पोजीशन वाला मेरा आंसर बन रहा है, यानी कि एन के बाद ओ पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे पी। तो जैसे मर्जी याद रखें, एन और पी के बीच में एक वैल्यू याद रख लीजिए, या एन के बाद सेकंड टर्म जो होगी वही आ रहा है हमारे पास। अब पी से लेकर एस तक चलने के लिए देखते हैं, पी से एस तक कैसे पहुंचेंगे। बीच में दो वैल्यूज आ रही हैं, P Q R and then S. बीच में कितनी वैल्यूज हैं, दो वैल्यूज हैं। और पी के बाद तीसरे नंबर पे यानी कि थर्ड पोजीशन इसके बाद जो बनती है वो हमारा आंसर आ रहा है पी के बाद एस। पैटर्न पढ़ते जाइए, पहले एक फिर दो, राइट। अब एस से डब्ल्यू तक जाना हो एस से डब्ल्यू तक जाने के लिए बीच में क्या आएगा? टी यू वी फिर डब्ल्यू। तो बीच में कितनी वैल्यूज़ आ रही हैं? तीन वैल्यूज़ आ रही हैं और फोर्थ टर्म हमारा आंसर आ रहा है डब्ल्यू। तो पैटर्न तैयार है अब। पहले एक का गैप, दूसरे का, दो का गैप, फिर तीन का गैप, या पहले सेकंड पोजीशन, फिर थर्ड, फिर फोर्थ। यानी कि अब बीच में कितने का गैप चाहिए, या तो फोर का गैप समझ लीजिए, या डब्ल्यू के बाद पाँचवें नंबर पे जो वैल्यू आती होगी वो हमारा आंसर होगा। तो चलिए देखते हैं क्या बनता है। डब्ल्यू से शुरू करेंगे तो आगे क्या आएगा? एक्स वाई जेड ए। मैंने बीच में चार वैल्यूज़ लेनी है अब, राइट। तो ए के बाद नेक्स्ट वैल्यू पाँचवें नंबर पे कौन सी आती है? बी। तो यहाँ पर मेरा आंसर क्या बनेगा? बी बनेगा। तो आई होप ये कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। ये डिफरेंट था पिछले क्वेश्चन से, यहाँ पे सिमेट्री इस तरीके से भी पेपर में आ सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ देखते हैं I H K L M P and then space. सबसे पहले फर्स्ट नंबर वाली वैल्यूज चेक करते हैं। आई से लेकर के तक पहुंचना हो तो बीच में क्या आ रहा है हमारे पास? जे। तो कितने का गैप आ रहा है? एक का gap, second position. I J K, अब लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। के के बाद एल, के एल एम, एम के बाद एम एन ओ, यानी कि यहाँ पर पहले नंबर पे क्या आना चाहिए? ओ आना चाहिए हमारे पास। तो बिल्कुल आसान है। सेकंड वाली टर्म देखते हैं। एच है हमारे पास यहाँ पर, राइट। एच से एल तक कैसे पहुँचते हैं? आई जे के एल। तो एच से एल तक पहुँचने के लिए बीच में तीन वैल्यूज आ रही हैं और फोर्थ नंबर वाला हमारा आंसर आ रहा है। एल से पी तक देखें क्या बनता है? L M N O P. Same situation यहाँ पे है, बीच में तीन तीन वैल्यूज आ रही हैं और फोर्थ नंबर वाला हमारा आंसर आ रहा है। तो पी से आगे तक जाने के लिए क्या करना पड़ेगा? क्यू आर एस और टी, यानी कि हमारा आंसर यहाँ पर क्या होगा? टी आएगा, ओ टी हमारा आंसर होगा। लास्ट एग्जाम्पल चलते हैं आज की। चलिए last question, Y W U S O M K I E C A Y U S Q O and then blank. ये क्वेश्चन हमारे पिछले क्वेश्चन से डिफिकल्ट है, डिफरेंट है, इसको बड़े ध्यान से देखना है आपने। सबसे पहले इस पैटर्न को अगर स्टडी करने की कोशिश करते हैं तो ये ये चार वैल्यूज़ हैं, इनका आपस में रिलेशन देखते हैं क्या बनता है। ओ के बाद क्यू तक जाने के लिए रास्ते में क्या आएगा? पी, यानी एक वैल्यू बीच में आ रही है। ओ पी क्यू, क्यू के बाद आर फिर एस, O P Q R S T U, यानी कि ओ से लेकर यू तक यहाँ एक पैटर्न बन रहा है, सबके बीच में एक एक वैल्यू आ रही है। ये याद रखना है, अभी एक एक वैल्यू आ रही है। चलो यहाँ तक हमने देख लिया, बीच में एक एक वैल्यू, या ये समझ लें कि एक छोड़ के सेकंड वाला नंबर आगे लिख रहे हैं, जैसे ओ के बाद पी छोड़ा तो क्यू लिख रहे हैं, क्यू के बाद आर छोड़ा तो एस लिख रहे हैं, इस तरीके से भी याद कर सकते हैं। इधर देखते हैं क्या इधर पैटर्न सेम है। वाई से लेकर ए तक जाना हो तो क्या होगा, वाई के बाद जेड आएगा, जेड के बाद ए, बीच में एक वैल्यू आ रही है। ए के बाद बी छोड़ के सी, सी के बाद डी छोड़ के ई, तो दोनों में पैटर्न बिल्कुल सेम है। यहाँ पर भी देखिए बिल्कुल सेम पैटर्न बन रहा है, आई के बाद जे छोड़ा तो के, राइट, एल छोड़ा एम, एन छोड़ा ओ, सेम यहाँ पर भी, यानी कि चारों में। अब एक बात ध्यान रखिए, अगर मैं इसकी लास्ट वाली वैल्यू लिख रहा हूँ, बिल्कुल लास्ट वाली, तो मैं आगे वाली तीनों लिख सकता हूँ, या मैं आगे वाली फर्स्ट लिख लूँ तो पीछे वाली तीनों लिख सकता हूँ, क्योंकि मुझे इस पैटर्न से एक बात तो क्लियर हो गई कि दो एडजेसेंट अल्फ़ाबेट्स जो मैं यहाँ लिखूंगा उनके बीच में सिंगल वैल्यू का गैप है, राइट। ये मुझे इस पैटर्न से क्लियर हो गया। लेकिन अब इनका आपस में रिलेशन कैसे बने, मुझे इनका आपस में रिलेशन जैसे यू और वाई का देखूं, यहाँ पर ई और आई का देखूं, ओ और एस का देखूं, मुझे इनका रिलेशन आपस में देखना पड़ेगा, तब मेरे को अच्छे से क्लियर होगा, राइट। अब मैं यहाँ से अगर चेक करूँ यू से लेकर वाई तक जाना है तो कैसे जाया जाएगा, चेक करते हैं। U V W X Y, बीच में कितनी वैल्यूज़ आ रही हैं, तीन वैल्यूज़ आ रही हैं। यू से लेकर वाई तक जाने में तीन वैल्यूज़ आ रही हैं। अब ई से लेकर आई तक जाना हो, ई से आई तक जाना हो तो E F G H I, यहाँ पर भी कितनी वैल्यूज़ का गैप है, तीन का, और चौथे नंबर वाली वैल्यू हमारा आंसर है। ओ से एस तक जाना हो तो पी क्यू आर एस, यहाँ भी तीन का गैप है। तो हमें ये पैटर्न बिल्कुल यहाँ पर आसान और क्लियर नज़र आ रहा है। या तो देखिए डिसेंडिंग ऑर्डर में चेक कर लो सारा कि पहले बीच में एक एक गैप या दूसरे दूसरे नंबर पे पीछे बैक साइड में चलते जाएं, फिर एस से ओ तक उल्टी गिनती करें, ओ से आई तक पहुँचे, आई से ई तक, उल्टा चल सकते हैं। लेकिन इतना हमें अब सोचने की ज़रूरत नहीं, हमें तो सिर्फ एक वैल्यू याद करनी भी ओ से लेकर मैं यहाँ तक कैसे पहुँचूँ। ओ से लेकर यहाँ तक हमारे पास गैप अब कितने कितने का आ गया है कि जो वैल्यू मैं यहाँ पे लिखूंगा उसमें और ओ के बीच में कितनी वैल्यूज़ आनी चाहिए, तीन वैल्यूज़ आनी चाहिए, क्योंकि ये पैटर्न यहाँ पे स्टडी कर लिया हमने। तो ऐसी कौन सी वैल्यू हो सकती है, ये हो सकती है के।
कैसे चेक कर सकते हैं? के एल एम एन और ओ। के और ओ के बीच में कितने का गैप है? तीन का गैप है, राइट। अब जब हमने एक बार के लिख लिया तो बाकी लिखने कहाँ मुश्किल है, वो पैटर्न तो यहाँ स्टडी किया हमने। सिंगल सिंगल का गैप आएगा तो यहाँ पे क्या बनेगा? आई, जी और ई। पढ़ के देख लीजिए, ई के बाद एफ छोड़ा जी, जी के बाद एच छोड़ा तो आई, आई के बाद जे छोड़ा तो के, और के के बाद आगे कहाँ पहुँच गए? ओ पे। और यही पैटर्न आगे तक फॉलो होता जाएगा। ये क्वेश्चन हमने स्पेशली किया है क्योंकि ये क्वेश्चन बाकी सभी क्वेश्चन से डिफरेंट था। तो आई होप आज हमने ब्लैंक स्पेस alphabetical series की टाइप पढ़ी, ये अच्छे से सबको समझ आई होगी। आगे हम अपने अगले लेक्चर्स में इसकी नेक्स्ट series को भी कवर करेंगे। Thank you.